अगर नाश्ते में रोज़ रोज़ पोहा इडली खा के हो गए हैं बोर तो इस मज़ेदार नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई करिए। दो चम्मच Oil में बनाइए नाश्ता, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे दो कप पोहा लिया है, जिसे मैंने अच्छी तरह से छन्नी से छान लिया है, जिसमें जो भी डस्ट वगैरह है वो निकल जाए। अब हम पोहे को जार में ऐड करेंगे और एकदम फाइन सा पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पोहे को पीस लिया है और ये बिल्कुल अच्छे से पीस चुका है। ये जैसे बारीक वाली सूजी होती है उससे भी ये बारीक हो चुका है। अब हम इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। गैस पे मैंने दो कप पानी गर्म होने को रखा है। इसमें ले रही हूँ आधी छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच Oil. पानी को हम अच्छे से उबाल आने तक गर्म करेंगे। तो पानी जो है बॉईल हो रहा है। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और गर्म पानी को हम पोहे के आटे में ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा सा ऐड करेंगे, एक बार में पूरा नहीं ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे कवर करके रेस्ट पे रखेंगे जिससे कि अच्छी तरह से फूल जाए। गैस पे मैंने पैन रखा है और मैं इसमें ले रही हूँ एक बड़े चम्मच Oil, आधी छोटी चम्मच जीरा। यहाँ पे मैंने कुछ सब्जियाँ ली हैं, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। चलाते हुए हरी मिर्च और अदरक को थोड़ा सा पका लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक हम भून लेंगे। तो प्याज जो है सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, एक बारीक कटा हुआ गाजर और चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे। साथ में हम थोड़ा नमक ऐड कर लेंगे जिससे कि शिमला मिर्च और गाजर जो है जल्दी से पक जाए। तो यहाँ पे सभी सब्जियाँ जो हैं अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, छोटी चौथाई चम्मच Garam Masala, छोटी चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, छोटी चौथाई चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। बाकी हमें कोई मसाले वगैरह नहीं ऐड करने हैं। अच्छे से चलाते हुए हम एक मिनट तक मसाले को भून लेंगे। और मैंने यहाँ पे एक आलू को बॉईल करके मैश करके ले लिया है। अच्छे से चलाते हुए सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो ये हमारी जो स्टफिंग है बनके तैयार है। अब हम आटे को चेक करेंगे, आटा भी फूल चुका है। तो हम इसे अच्छे से हाथों से मसलते हुए जैसे हम आटा गूंदते हैं उसी तरह से हमें गूंथ कर इसे सॉफ्ट कर लेना है। पानी अगर कम लगे तो जो पानी हमने गर्म किया था वो थोड़ा सा बचा हुआ है, उसे फिर से हल्का गर्म करके और आटे में थोड़ा थोड़ा सा ऐड करके और एकदम सॉफ्ट मुलायम डो बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये हमारा डो जो है बन के रेडी है। अब हम इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ बनाएंगे। चकला बेलन पे थोड़ा सा Oil लेंगे और इसे हम चिकना कर लेंगे और पूड़ी से थोड़ा सा बड़ा हम इसे बेलकर तैयार करेंगे। थोड़ा मोटा ही बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है और किनारे से ये थोड़ा सा फटेगा क्योंकि ये पोहे का बना हुआ है। तो इस तरह से शेप देने के लिए कोई भी ग्लास या कटोरी लें और उसे इस तरह से कट कर लेंगे तो एकदम परफेक्ट शेप में आ जाएगा। अब जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई है।
इसे हम एक छोटी चम्मच रखेंगे और एक साइड से हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें बनाकर तैयार करना है। मैं इसे प्लेट में रख रही हूँ और आपको दूसरा भी बना के दिखा रही हूँ। तो यहाँ मैंने रोटी बना ली है, इसे ग्लास से कट करेंगे और फिर हमें स्टफिंग डालनी है और फोल्ड कर लेना है। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पे सभी नाश्ते बनाकर तैयार किया। अब हम इसे स्टीम करेंगे। इसके लिए मैंने पानी गर्म होने को रख दिया था। जाली वाले प्लेट पे हम रखेंगे और इसे 10 मिनट के लिए कवर करेंगे। 10 मिनट के बाद से ये बिल्कुल अच्छे से स्टीम हो चुका है। इसे हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद गैस पे पैन रखेंगे। एक छोटी चम्मच Oil, एक छोटी चम्मच राई के दाने, आठ से दस कड़ी पत्ते अच्छे से चलाते हुए भूनेंगे। छोटी चौथाई चम्मच red chilli flakes. Red chilli flakes डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। और हम जो नाश्ता बनाकर तैयार किए हैं उसे ऐड करेंगे और दो से तीन मिनट तक हम दोनों साइड से पलटते हुए हम इसे फ्राई कर लेंगे। दोनों साइड से जब ये फ्राई हो जाएगा, जिससे कि तड़के में ये अच्छी तरह से लिपट जाए, तो ये हमारा नाश्ता जो है बन के तैयार हो गया है और बहुत ही मज़ेदार, एकदम टेस्टी और हेल्दी हमारा ये पोहे और वेजिटेबल से बना हुआ नाश्ता है। आप इसे सुबह के ब्रेकफास्ट में बना के खाएं, बहुत ही मज़ेदार लगेगा। तो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी रेसिपी है आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। साथ ही वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए।